चलिए भाई, शनिवार की सुबह फाइनली कह सकते हैं हफ्ते का आखिरी कारोबारी सत्र। पर भैया हुआ क्या, तैयारी करवाई थी पौवे की, खंबा आ गया है। <laughs> कल तक बोल रहे थे स्पेशल ट्रेडिंग सेशन है, सिर्फ दो घंटे की ट्रेडिंग होगी, बीच में एक ब्रेक भी होगा, मजा आएगा। पर रात में <clears throat> एकदम से वो क्या, एक वो था ना, वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए <laughs> और सारे समीकरण पता चला कोई स्पेशल नहीं, आज दरअसल एक नॉर्मल ट्रेडिंग सेशन की कर लीजिए तैयारी। मतलब जैसे मंडे टू फ्राइडे सब कुछ हुआ था वैसे ही आज भी होगा। सवा नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक एक कंटिन्यूस सेशन की तैयारी। तो वही नौ बजे प्री ओपन की तैयारी होगी, सारे समीकरण जस के तस रहेंगे, सब बदल गया। वैसे ये चीटिंग है, कहते हैं ना गेम के बीच में रूल्स नहीं बदलने चाहिए, पर अब बदल गए तो बदल गए, अब हम उसके लिए तैयार हैं।
आप कहते हैं ना कल
लेकिन
आप कह रहे ना मजा आएगा, आपसे मजा ले लिया।
ट्रेंड पकड़ने में ट्रेंड पकड़
<laughs> लेकिन तैयारी करनी है जो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेशन की। भाई खुलते ही देश की दिग्गज हैवीवेट कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज के नंबर्स पे, plus all important Hindustan Unilever के नंबर्स पे हम रिएक्ट कर रहे होंगे। दोनों बैंक, प्राइवेट बैंकिंग मेजर्स ने प्लान तो किया होगा कि छुट्टी के दिन नतीजे लेकर आएंगे, पर आज वर्किंग डे में शायद सेशन के दौरान ही उनके नतीजों पर उनके रिएक्शंस देखने को मिलेंगे। आईसीआईसीआई बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक, दोनों के नंबर्स आज स्केड्यूल्ड हैं। <clears throat> प्लस याद रखिएगा, मंडे को share market की छुट्टी डिक्लेयर कर दी गई है। तो जो मंडे की एक्सपायरीज थी, कौन सी, हम मंडे को निफ्टी मिड कैप सेलेक्ट की प्लस बैंकेक्स की देखते हैं एक्सपायरी, वो भाई आज प्रीपोन हो गई है, तो आज इनकी एक्सपायरीज का दिन भी है। तो काफी कुछ समीकरण बदले। एक नॉर्मल सेशन स्क्रीन, अच्छा कईयों के बहुत सारे सवाल आज के सेशन में हैं, तो प्री ओपन तक जाते जाते अपन सारे क्वेश्चंस का आंसर दे देंगे। किसी ने सवाल उठाया था कि क्या मार्केट तो बंद है प्राण प्रतिष्ठा के चलते, पर क्या जो सैटरडे का कंटिन्यूस सेशन है उसमें म्यूचुअल फंड्स का क्या? तो नीलेश शाह साहब ने कोटक के उसका रिप्लाई करा है।
म्यूचुअल फंड्स में आज नॉन बिजनेस डे है। इक्विटी मार्केट से खुले आने होने के बावजूद, क्योंकि सैटरडे के वर्किंग रेगुलेशंस जो हैं उसके हिसाब से उनके लिए आज कामकाज नहीं है। तो आज म्यूचुअल फंड इसका मतलब है स्टॉक मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे होंगे।
चीचा फूफा दोनों।
और इंस्टीट्यूशंस के लिए अगर सेबी के ऐसे नियम है तो एफ भी शायद पार्टिसिपेट नहीं कर रहे होंगे। तो इस तरह की क्लैरिटी दे दी चाहिए थी। आप एक कंटिन्यूस नॉर्मल सेशन लेकर आ रहे हो तो एफ I S D I S के लिए वो ट्वीक करके कल शाम को अपडेट आ जाना चाहिए था एक। ये लोग नदारत रहेंगे इसका मतलब। अब तक तो यही क्लैरिटी है। देखते हैं समय बदल आते आते कुछ फटाफट अपडेट्स आते नहीं आते, लेकिन अब आके भी कोई फायदा तो होगा नहीं, उनकी तो छुट्टी की तैयारी है। <clears throat> मंडे एक नॉन बिजनेस डे होगा, क्योंकि बैंक हॉलिडे तो आप रिडेम्पशन अगर मंडे को डाल रहे होंगे वो एक्सेप्ट हो रहे होंगे क्योंकि वो तो काम कर रहे होंगे, लेकिन रिडेम्पशन हो पे असल में ट्यूसडे को हो रहे होंगे। ये सारे समीकरण बदल रहे हैं। खैर शो के दौरान आगे और भी ऐसे रिलेटेड बातचीत करते रहेंगे आज के इस इंटरेस्टिंग सेशन की। पर अब ग्लोबल समीकरण <clears throat> शनिवार को बढ़िया क्यूज के साथ हम शुरुआत करने जा रहे हैं। गिफ्ट निफ्टी कह रहा है हम मजबूती के साथ शुरुआत करेंगे। अच्छा, गिफ्ट निफ्टी कल शाम को तो ट्रेड कर रहा होगा, आज सुबह क्या समीकरण डाइजेस्ट कर रहा है मुझे ये क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि गिफ्ट निफ्टी ने तो भाई थोड़ा सा और बेहतर खुलना चाहिए था। एशिया से क्यों ले नहीं सकते हैं क्योंकि एशिया तो बंद है, उनके यहाँ थोड़ा ना कुछ होना है ऐसा, तो वो तो छुट्टी पे पूरा एशिया, पूरा ग्लोब छुट्टी पे हम आज ट्रेड कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो मैं आज कुछ नहीं दिखाऊंगा एशिया वेशिया, कोई देखने का लॉजिक ही नहीं है। <clears throat> हाँ, लेकिन जो कल तक हुआ उसमें यूएस की गजब की तेजी डाइजेस्ट करनी है हम लोगों को। कल एक से पौने दो परसेंट तीनों यूएस के बेंचमार्क्स मजबूती के साथ ट्रेड कर रहे थे। परसों की तरह कल भी शुरुआत पस्त थी। परसों क्या हुआ था, सेकेंड हाफ में तेजी तूल पकड़ गई थी और कल का इंट्राडे चार्ट भी डाउ कर रखिएगा, शुरुआती ट्रेड्स पस्त थे, उसके बाद अचानक फिर मोमेंटम पिकअप हो गया यूएस के बाजारों में और दिन के हाइस के आसपास जाके डाउ सेशन की समाप्ति करता हुआ नजर आया। ऐसे में ग्लोबली हुआ क्या, यूएस के मूड कैसा है, हमारे लिए संकेत कैसे हैं आज के इस इंटरेस्टिंग सेशन के लिए, हर्षदा से जानेंगे। और वीरू बताएंगे कैसे आज निफ्टी निफ्टी बैंक के समीकरण बैठ रहे हैं। बहुत कुछ बदलेगा, इंस्टीट्यूशंस पार्टिसिपेट नहीं कर रहे होंगे, सब कमान रिटेल के हाथ में होगी। फिर भी कल शाम तक के जो डेटा पॉइंट्स हैं उसके लिहाज से अप्रोच लॉजिकली क्या होनी चाहिए उस पर चर्चा हो जाएगी। लेकिन आपका कैसा रहा फ्राइडे? सुना बड़ी प्लानिंग व्लानिंग करी थी आपने।
नहीं, मैं तो शाम को सोया हुआ था जाके।
हाँ,
जब आँख खुली करीब नौ बजे के आसपास तो मुझे ग्रुप पे चैट समझ में नहीं आई कि हो क्या रहा है, माजरा क्या है ये। <laughs> बहुत देर तक समझ में नहीं आया। फिर मैंने आपको फ़ोन किया, फिर मैंने हर्षदा को फ़ोन किया, फिर मैंने अनुज को फ़ोन किया।
तब तक प्लान बन गया था पूरा।
मैं कहा मेरा भी हो क्या रहा है, फिर पता चला हो माजरा ये है।
चलो अच्छा, शाम को सो लिए थे, स्ट्रैटेजी बढ़िया तरीके से फ्रेश दिमाग से बन गई है।
<laughs>
वैसे ट्विटर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे चल रहा है, आज काम कल आराम, परसों या मंडे को जय श्री राम।
हाँ, कल आराम, जय श्री राम।
ठीक है, छुट्टी है मंडे को। अच्छा कमोडिटीज के लिए एमसीएक्स फ़र्स्ट हाफ़ सेशन नहीं हो रहा होगा मंडे को, सेकेंड हाफ़ जो होता है वो ट्रेडिंग सेशन होगा एमसीएक्स का, इक्विटीज का नहीं होगा। वीरू, अरे सॉरी, पहले हर्षदा, ग्लोबली मूड कैसा है? ये तेज़ी के पीछे रीजन क्या है? कुछ बदला है या फिर ऐसी लो लेवल से शॉर्ट कवरिंग चली चली जा रही है?
ग्लोबली बहुत नहीं शॉर्ट कवरिंग तो आई है आशीष, लेकिन बहुत ही बढ़िया एनवायरनमेंट है और ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी तेजी आ जाएगी। In fact S and P all time high पर लौटता हुआ दिखाई दिया। आपको याद होगा दिसंबर के महीने में आ, ये बातचीत बार बार होती थी कि ऑल टाइम हाई से काफ़ी करीब, काफ़ी करीब, काफ़ी करीब, लेकिन रिकॉर्ड हाई देखिए 2024 में लगना था, 2024 के रिकॉर्ड हाइस पर ही ये दरअसल जाकर क्लोज हुआ है। डाउ में एक परसेंट का इजाफा देखने को मिला, nasdaq में करीब डेढ़ परसेंट तक की बढ़त देखी गई है। पिछले दो सेशन से हमने देखा है कि टेक्नोलॉजी कंपनियों में कमबैक देखने को मिल रहा है, तो उसका एक प्ले जरूर नजर आया है। आ, लेकिन साथ ही साथ एक और फैक्टर था जो दरअसल इस रैली को फ्यूल कर रहा था, उसमें कांग्रेस ने जो थर्सडे को बिल पास किया था फेडरल गवर्नमेंट ताकि मार्च तक आराम से कामकाज कर सके, वो जो पैसे इनको चाहिए होते हैं जिसके लिए बार बार गाड़ी रुकती है, वो इवेंचुअली आ गया, तो उस पर मार्केट रिएक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा था। दूसरी तरफ आप गौर करिएगा, दो कॉन्फ्लिक्टिंग डेटा है। एक तो होम सेल्स का डेटा आया जहां पर मंथ ऑन मंथ करीब करीब एक परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। 3.78 यूनिट्स मिलियन यूनिट्स ही दिसंबर में बिकी। ये लोएस्ट डेटा है होम सेल्स का 1995 के बाद, तो वहां पर हमने देखा है होम सेल्स में कमी देखने को मिली है। लेकिन दूसरी तरफ जो डेटा अच्छा है, जो कंज्यूमर सेंटिमेंट का डेटा है, जो यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन का दरअसल सर्वे आता है, वहां पर कंज्यूमर सेंटिमेंट में ईयर ऑन ईयर करीब करीब 21 परसेंट तक का इजाफा देखने को मिला। तो ये कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग साइंस थे, लेकिन लार्जली अगर आप देखें ट्रेड कहां पर बना है तो टेक्नोलॉजी कंपनियों में सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिली। एनवीडिया जैसे स्टॉक्स और बाकी टेक मेजर्स में हमने देखा है काफी गेन्स आते हुए दिखाई दिए हैं। दूसरी तरफ जो एक चीज बाजार नजरें लगाकर बैठा है कि सेंटिमेंट क्या है रेट कट का, तो रेट कट का पिछले हफ्ते जहां पर 77% लोग मार्च में रेट कट की बात कर रहे थे या फिर उम्मीद कर रहे थे, अब आप देखिए कितनी ड्रास्टिकली वो घटा है। 54% लोग ही इस वीक के एंड तक मान रहे हैं कि मार्च में कटौती होगी, और इसकी हम बात बार बार करते आए हैं कि मार्च में वो रेट कट नहीं होने वाला है, वो डेफिनेटली आगे जाएगा। इस बीच अगर आप कच्चे तेल का हाल देखें तो क्लियरली कच्चे तेल में हमने देखा है आ, ये जो है सप्लाई कंस्ट्रेंट्स आती हुई दिखाई दे रही है, स्पेशली अमेरिका में। नॉर्थ डकोटा की जो रिफाइनरी है वो एक्सट्रीम ठंड की वजह से बंद है, तो वहां से फ्लोस कुछ कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो वो एक और मैटर रहेगा जिस पर आपने ध्यान देना है। ब्रेंट 78 डॉलर्स के आसपास स्टेडी है। आ, तो एक सरप्राइज सेशन के लिए सरप्राइजिंगली global cues बहुत पॉजिटिव है।
सरप्राइज सेशन के लिए ग्लोबल संकेत समीकरण बहुत बढ़िया।
इसीलिए वो गिफ्ट निफ्टी का थोड़ा सा सबड्यूड स्टार्ट लग रहा है कि थोड़ा सा हम शायद क्यूज को डाइजेस्ट नहीं कर रहे हैं। आज थोड़ा सा लैक ऑफ पार्टिसिपेशन तो होना ही है खैर सेशन में, वॉल्यूम्स ठंडे होंगे शायद। <clears throat> चलिए ऐसे में अब अच्छा एक मिनट, मैं ग्लोब पे जाऊं उससे पहले एक और रिलायंस इंडस्ट्रीज समझ लें क्या, क्योंकि वो उतना ही इंपॉर्टेंट है जानना कि उस किस तरह की परफॉर्मेंस रही है, क्योंकि उससे सारे समीकरण बाजार के वैसे ही बदल जाएंगे। ग्लोबल एक तरफ, अगर रिलायंस सपोर्टिव नहीं हुआ तो सब गड़बड़ा जाएगा। कैसे थे नंबर्स?
रिलायंस इन लाइन है आशीष।
परफेक्ट,
एक्सपेक्टेशन 2.5 लाख करोड़ की थी, 2.25 लाख करोड़ के आसपास का रेवेन्यू का फिगर आया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर। एबिटा मार्जिन्स थोड़े से स्ट्रेंथन हुए हैं। प्रॉफिटेबिलिटी आप गौर करेंगे थोड़ी सी फ्लैट है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, साल दर साल स्थिति कुछ बेहतर दिखाई दे रही है। अच्छा, एक चीज है कि ओ टू सी बिजनेस में आपको थोड़ी सी नरमी दिखाई देगी, लेकिन वहां पर प्लांट शटडाउन होता है, सीजनल प्लांट शटडाउन होता है, उसके चलते वहां पर कुछ नरमी देखने को मिल रही है। बाकी अगर आप ध्यान दें, बाकी सभी मैट्रिक्स बेहतर ही दिखाई दे रहे हैं। स्पेशली आपका consumer facing business, retail business में करीब इकतीस परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिली है। ऑयल एंड गैस भले ही वो मेंटेनेंस शटडाउन हुआ हो, लेकिन हाईएस्ट एवर क्वार्टरली एबिटा इसने डिलीवर किया है। और जियो यानी कि इनका टेलीकॉम का जो बिजनेस है कंपनी का, वहां पर भी रेवेन्यू ग्रोथ करीब दो ढाई परसेंट के आसपास आती हुई दिखाई दी है। आरपूज दो परसेंट बढ़कर आए हैं ईयर ऑन ईयर, one eighty one rupees seventy पैसे के आसपास वो आरपूज हैं। तो टॉप लाइन ग्रोथ जो जियो बिजनेस में आ रही है वो सब्सक्राइबर एडिशन के चलते आती हुई दिखाई दे रही है और लगातार पांच क्वार्टर से इनके मार्जिन जियो के बिजनेस के लिए काफी स्टेबल हैं। तो कंज्यूमर फेसिंग बिजनेस यानी कि टेलीकॉम बिजनेस और रिटेल बिजनेस में बढ़िया performance. O two C maintenance shutdown के चलते रेवेन्यू आपको थोड़ा सा फीका दिखाई देगा, लेकिन एबिटा लेवल पर अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला है। कुल मिलाकर अच्छा परफॉर्मेंस है, डिसेंट परफॉर्मेंस है रिलायंस की तरफ से।
ओके, उम्मीद पे खरे उतरते हुए रिलायंस इंडस्ट्रीज के नंबर्स और ग्लोबल संकेत काफी बढ़िया, बहुत बढ़िया। और जहां तक गिफ्ट निफ्टी रिएक्ट नहीं कर रहा है, दिख नहीं रहे समीकरण उस तरह से, तो वो तो खैर एफ आई एस के लिए, और एफ आई एस आज सेशन में पार्टिसिपेट कर नहीं रहे हैं, तो वहां से वो संकेत शायद फीके से इसलिए नजर आ रहे हैं आपको। वीरू, ऐसे में एक अच्छे खासे गैप अप के साथ होपफुली हम शुरुआत कर रहे होंगे। ऐसे में क्या समीकरण बैठ रहे हैं, निफ्टी निफ्टी बैंक का अप्रोच क्या लेना है?
पहले कल की रणनीति पे आते हैं। कल की अप्रोच क्लियर थी। निफ्टी पे अबव 510, 556 निफ्टी पॉजिटिव रहेगा और पॉजिटिव रहिएगा। 671 की ट्रजेक्टरी मिली, नीचे आया, फिर वही 56 का लो लगाया, वहां से पुल बैक है। मैं डिफाइन ये करना चाह रहा हूं कि दोनों ही इंडस्ट्रीज बिल्कुल डिफरेंट बिहेवियर था कल। कल निफ्टी का इंटरडे लो था 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जिसके ऊपर हमने कल पॉजिटिव रहने की बात की गई थी, और कल का हाई था 10 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जो कि मल्टीपल अटेम्प्ट्स के बाद नहीं निकल पाया। और बैंक निफ्टी जो हमारी बात हुई थी कि टिल द टाइम हम छियालीस दो सौ चालीस की ट्रजेक्टरी को नहीं बाइसेक्ट करेंगे कोई शॉर्ट कवरिंग नहीं आएगी। और आप यकीन मानिए इंट्राडे हाईएस्ट ट्रजेक्टरी वही थी, हम कोलैप्स हुए हायर लेवल से। आज के अप्रोच देखिए, कल अगर आप निफ्टी को लॉन्ग लेके गए या फिर लॉन्ग है तो क्या करना चाहिए, उस प्रोस्पेक्टिव से बात करूंगा आशीष। आशीष, दो चीज़ें हैं यहाँ पर। एच डी एफ सी बैंक में कोई रिलीफ नहीं है, दैट मीन्स वो 1440, 1450 का जो लेवल है वो H D F C bank के लिए अभी भी खुला हुआ है और हमें रिलायंस के आज नंबर्स के साथ ट्रेड करना पड़ेगा। रिलायंस अब नंबर से पहले ही काफ़ी चल भी चुका है, तो दो चीज़ों को जहन में रखिएगा। आते हैं इंस्टीट्यूशनल फिगर्स पे। छत्तीस सौ नब्बे करोड़ रुपए की एफ I S की सेलिंग, डी I S की लगभग छब्बीस सौ अड़तीस करोड़ रुपए की बाइंग, तो उनको काउंटर करने के लिए अगर आप देखें डी I S की बाइंग अच्छी नजर आ रही है। हज़ार सत्तावन करोड़ रुपए का उन्होंने इंडेक्स बेचा, करीब दस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए, ग्यारह सौ कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग काटे, स्टॉक फ्यूचर्स लगभग सैंतालीस सौ पचानवे करोड़ के बाय किए, लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स करीब छप्पन हज़ार के थे। और ऑप्शंस के स्टैट्स ये इंडिकेट कर रहे हैं एफ I S के कि मोर और लेस इंडिसीज जो है वो इसी रेंज में रहेंगे। मेरी अप्रोच करेंगे, देखिए निफ्टी को अगर आप कल के स्टैट्स को देखें तो इसमें कोई राय नहीं है कि जो वीकली कॉन्ट्रैक्ट है और मंथली कॉन्ट्रैक्ट है उसमें इक्कीस सात सौ, इक्कीस आठ सौ पे सबसे बड़े कॉल राइटर्स अभी भी खड़े हैं। लेकिन कल अच्छी बात है कि कल इक्कीस छह सौ, इक्कीस पाँच सौ पे पुट राइटर्स विजिबल थे। इक्कीस पाँच सौ की जो पुट है वो करीब 66 लैक्स का मैक्सिमम आउटस्टैंडिंग वाई होल्ड करती है। तो देखिए हमें आईसीआईसीआई बैंक पे ड्यूरिंग द डे रिएक्ट करना पड़ेगा आशीष, रिलायंस पे रिएक्ट करना पड़ेगा, एचडीएफसी बैंक पे रिएक्ट करना पड़ेगा। मैं ब्रॉडर लेवल सेट कर देता हूं क्योंकि मोमेंटम एफ I S D I S के अभाव में कितना शार्प रहेगा मैं इसको गेस करना नहीं चाहता अभी। मैं सिर्फ यहां पे लेवल्स डिफाइन कर देता हूं, प्लीज बेस लेके आइएगा। देखिए हम तब तक पॉजिटिव रहेंगे, स्पेशली निफ्टी पे, अभी बैंक निफ्टी की बात नहीं कर रहा हूं मैं यहाँ पे क्योंकि वहां पे वो एचडीएफसी बैंक का प्रेशर नहीं है। इक्कीस पाँच सौ छप्पन एग्जैक्ट कल का लेवल है और इक्कीस छह सौ नब्बे। Till the time we have this trajectory, ये बेस है, हम पॉजिटिव रहेंगे, शॉर्ट की बात नहीं करेंगे, बाय ऑन डिप्स की बात करेंगे। अगर हम 490 के नीचे स्लिप होते हैं then we can guess trajectory 423, 366 आ सकती है, लेकिन फर्स्ट बेस के ऊपर हम लॉन्ग ही रहेंगे। क्यों? ये ट्वेंटी डीएमए का जोन है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे monthly weekly put writers visible है। जो भी ट्रेड लोअर रेंज पिक करें याद रखिएगा 680, 721 की ट्रजेक्टरी में आपको एक बार के लिए बुक करने हैं। 721 निकले तो एक 767, 817 तक का स्विंग मिल सकता है। रही बात बैंक निफ्टी के, ये बिल्कुल डिफरेंट है। इस पर आईसीआईसीआई बैंक की आउट परफॉर्मेंस का कोई इंपैक्ट नहीं था कल। इनफैक्ट दूसरी तरफ जब एचडीएफसी बैंक सिंक हो रहा था, इसने वहां से ज्यादा अपने आप के लिए संकेत लिए। आशीष, अभी भी वो जो लोअर एज है ना, गैप 30 नवंबर और वो दिस-, वो 5 दिसंबर वाला, माफ कीजिएगा, वो लो टूटा नहीं है अभी। और आपकी स्क्रीन पे आप ये देख रहे हैं ना ब्लू वाइल्ड कैंडल, ये बड़े कॉल राइटर्स छियालीस, छियालीस एक, छियालीस दो, छियालीस पाँच। तो मेरी अप्रोच अभी यही है, याद रखिएगा, बैंक निफ्टी सेवन राइज तब तक रहेगा जब तक छियालीस हज़ार, छियालीस दो सौ पैंतालीस की ट्रजेक्टरी नहीं निकल जाती। रेजिस्टेंस वन, जब तक ये बाइसेक्ट नहीं हो रहा है तब तक हायर लेवल पे प्रेशर आएगा।
और एक और चीज़ याद रखिएगा, स्ट्रेंथ के लिए हमें 247 को पार करना पड़ेगा। और नीचे याद रखिएगा जो बेस है, दैट्स फर्स्ट बेस, वो अभी भी छियालीस पैंतालीस पाँच सौ का पुट राइटर प्लस उस गैप का लोअर एज। यहाँ पे अपने शॉर्ट रेट को चेक कीजिएगा, बट इन एनी केस याद रखिएगा क्योंकि अर्निंग्स भी आनी है कुछ, अगर 460 वॉलेट होता है तो 45 145 और 44 910 की ट्रेजेक्टरी खुल जाएगी। आशीष, इस वक्त दोनों इंडस्ट्रीज निफ्टी और निफ्टी बैंक बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बिहेव कर रहे हैं। कल ब्रेथ भी अच्छी थी, निफ्टी वहां से क्यों रहा था, लेकिन बैंक निफ्टी के लिए एचडीएफसी बैंक दिक्कत का सबब है अभी भी।
बिल्कुल ठीक, ये है आपका अप्रोच सैटरडे के ट्रेडिंग सेशन का। अच्छा, एक चीज दिमाग में घूम रही है, ये सिर्फ ये सैटरडे काम नहीं करना है, कोई ना कोई आने वाली छुट्टी में काम करने की तैयारी कर लीजिए, क्योंकि वो जो प्राइमरी साइड से डिजास्टर रिकवरी साइट पे स्विच करके कंटिन्यूटी टेस्ट करनी थी, आज नहीं होगी। आज प्राइमरी साइट पे ही पूरा ट्रांजैक्शन होना है।
तो उस, उस, उस लॉजिक से जो आज हाफ डे जाएगा वही काम करेगा उस दिन।
हाँ,
जो आज हाफ डे जाएगा, हाफ डे घर जाएगा बारह बजे के बाद,
हाफ डे जाएगा? नहीं नहीं, वीरू ने टिकट चेंज कर लिया, वो
<laughs> नहीं कर पाया।
नहीं किया ना, वही तो मैं बोल रही
काम के लिए
नहीं, मैं घर थोड़े जा रहा हूँ, मैं तो मैं तो सात बजे तक काम करूंगा, मैं तो सात बजे तक
हूँ। वो that is irrelevant.
नहीं, ड्यूटी पे नहीं।
ड्यूटी पर रहूंगा।
इसमें लॉजिक क्या है? मंडे छुट्टी, आप संडे को जाओ, उसमें इसमें दिमाग क्या लगाना है? हाँ, गजब यार।
अब टिकट कौन सा कैंसिल कराए और गेस्ट हाउस कौन बुक कराए।
अब तो फिर उस दिन जिस दिन आए वो फिर वीरू करेंगे।
पर कराए क्यों नहीं? ये तो इलॉजिकल सा है। खैर ठीक है। <laughs> Stocks न्यूज आज कौन कौन से?
आज जहां पर हम रिलायंस के नंबर्स को लेकर थोड़ा सा कॉन्फिडेंट होंगे कि सपोर्ट करेगा, एचयूएल सपोर्ट नहीं करने वाला आशीष, क्योंकि वीक नंबर्स हैं। यहाँ पर वॉल्यूम्स दो से तीन परसेंट का अनुमान था, दो परसेंट के आसपास आए हैं। एबिटा फ्लैट है, प्रॉफिटेबिलिटी देखिए एकदम फ्लैट है, कुछ ग्रोथ नहीं देखने को मिली है। पच्चीस सौ उन्नीस करोड़ का आंकड़ा, रेवेन्यू भी एकदम फ्लैट है, पंद्रह सौ एक सौ अट्ठासी करोड़ के आसपास ही आया है। हमारी एक्सपेक्टेशन थी इससे काफ़ी बेहतर प्रदर्शन देखने को मिलेगा। एबिटा में भी छत्तीस सौ पचानवे नियरली सैंतीस सौ करोड़ का अनुमान था, उसके सामने पैंतीस सौ चालीस करोड़ का ही फिगर कंपनी ने दिया है। मार्जिन twenty three point three percent के आसपास है। एक्सपेक्टेशन थी कि कुछ प्राइस हाइक्स लिए हैं तो मार्जिन इंप्रूव होगा, चौबीस परसेंट तक आएंगे, वो कंपनी नहीं कर पाई है, सिर्फ दस बेसिस पॉइंट ही मार्जिन ये बढ़ा पाए हैं पिछले साल से अब तक। वॉल्यूम ग्रोथ आप कह सकते हैं इन लाइन है, लेकिन लो एंड की एक्सपेक्टेशंस को मीट कर रही है। दो से तीन परसेंट के अनुमान के सामने सिर्फ दो परसेंट की वॉल्यूम ग्रोथ और एबिटा मार्जिन इंप्रूव जरूर हुए हैं, चार बेसिस, चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट तक के इंप्रूवमेंट का अनुमान था। Home care business negative growth दिखा रहा है, minus one point two percent. Beauty and personal revenue growth भी अच्छी नहीं है, फ़ूड एंड रिफ्रेशमेंट रेवेन्यू करीब करीब एक परसेंट बढ़ा है, इन्फ्लेशन देखने को मिला है कॉफ़ी और हॉर्लिक्स के ब्रांड्स में, तो नंबर्स इतने कुछ खास अच्छे हैं नहीं एच यू एल के। अब आइए आप आरबीएल बैंक पर, तो आरबीएल बैंक के केस में हुआ ये है, साल दर साल ब्याज से आय करीब चौंतीस परसेंट बढ़ती हुई दिखाई दी है। नियरली 1546 करोड़ का ये फिगर कंपनी ने डिलीवर किया है। प्रॉफिटेबिलिटी के फ्रंट पर करीब 12 परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिल जरूर रही है। साथ ही साथ अगर आप इनके मार्जिन्स देखें तो मार्जिन्स इंप्रूव हुए हैं। इनफैक्ट 5.52 परसेंट पर मार्जिन है। आ, ये पिछले क्वार्टर 4.7 परसेंट पर थे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो इंप्रूवमेंट है, तो वो एक चीज़ है जो उनके फेवर में जा रही है। डिपॉजिट ग्रोथ है तेरह परसेंट का, एडवांसेस ग्रोथ है करीब बीस परसेंट की, रिटेल लोन बुक अच्छी खासी ग्रोथ दिखा रही है। हिंदुस्तान जिंक के केस में रेवेन्यू सात परसेंट घटा है, एबिटा पाँच परसेंट घटा है, मुनाफे में साढ़े पाँच परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है, लेकिन मार्जिन आया है अड़तालीस परसेंट और यहाँ पर इनका जो फ्यूल एंड पावर कॉस्ट है वो काफी घट रहा है और कॉस्ट घटने के चलते यहाँ पर पर टन जो कंपनी कमाई करती है प्रोडक्ट्स की, जिंक की, वहां पर कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। पेटीएम भी रेडार पर रहेगा। पेटीएम के दरअसल लॉसेस कम हुए हैं, तो नेट लॉस इस बारी 220 करोड़ के आसपास आया वर्सेस 392 करोड़ पिछले साल इस तिमाही में। रेवेन्यू 38 परसेंट बढ़कर आया है। एबिटा लॉस आधा हुआ है, 330 करोड़ से घटकर ये 159 करोड़ के आसपास आता हुआ। पेमेंट सर्विसेज से अच्छा परफॉर्मेंस है। ऑफ कोर्स लोन्स बांटने का जो नंबर है वो कुछ कम जरूर हुआ है।
ओके, एक रिलायंस पे नज़र थी कल और दूसरी थी जी एंटरटेनमेंट पे। भाई अब तक अपडेट नहीं, जी एंटरटेनमेंट तो कह रहा है हमें पता नहीं है सोनी की ऐसी कोई बोर्ड मीट के बारे में, लेकिन अपडेट कल रात तक ये आया कि जी एंटरटेनमेंट ने एक फॉर्मली चिट्ठी लिखी है कल्वर मैक्स एंटरटेनमेंट को, जो कि सोनी ग्रुप की वो इनडायरेक्ट सब्सिडरी है, कि गुड फेथ में ये निगोशिएशंस कंप्लीट करने के लिए डेट को और एक्सटेंड किया जाए, पर सोनी की तरफ से कोई जवाब आया नहीं है। तो जी आज फिर रेडार पे। <clears throat> एक काम करता हूं क्विकली छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार जब लौटूंगा तो आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोड, आज कमोडिटी स्ट्रैटेजी तो है नहीं, आज कमोडिटी मार्केट्स बंद है, तो इवेंट स्ट्रैटेजी, इवेंट कैलेंडर लेकर आऊंगा। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। चलिए आज का इवेंट्स कैलेंडर, ज्यादा कुछ है नहीं, कंपनी से वर्किंग डे के लिए तो प्लान किया नहीं था। तो एक तो अपफ्रंट मैंने बताया एक्सपायरीज, मिड कैप सेलेक्ट और बैंकेक्स की प्रीपोन हो गई। मंडे छुट्टी तो प्रीपोन हो गए प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन, तो आज की एक्सपायरी। रिलायंस एचयूएल के नंबर्स पे रिएक्शन है। आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट्स की कॉन्फ्रेंस कॉल चार बजे शाम को है।
कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट्स की कॉन्फ्रेंस कॉल सवा तीन बजे, तो मोस्ट लाइकली कोटक पहले आ रहा होगा किसी तरह में दोपहर में, और उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक भी शायद हो सकता है मार्केट के दौरान ही आ जाए। <clears throat> वायदा के चार रिजल्ट्स हैं, Can Fin Homes, IDFC First Bank, JK Cement और परसिस्टेंट सिस्टम्स। परसिस्टेंट सिस्टम्स तो खैर वो स्टॉक स्प्लिट पे भी आज विचार करेगा अपनी बोर्ड मीट में। कैश मार्केट के कुछ इंटरेस्टिंग नंबर्स हैं, इरीडा, यूनियन बैंक वगैरह, पर वो डिटेल लंबी लिस्ट है, उस पर उसमें नहीं जा रहा। आ, अब ई पैक ड्यूरेबल के आईपीओ तो खुला हुआ है, जो डे टू हो गया सब्सक्रिप्शन का, ट्यूसडे को लॉजिकली बंद होना था, मंडे मार्केट्स बंद है, तो मेरे ख्याल से शायद डेट एक्सटेंड ना करें और इसी में हो जाए। पीएम मोदी आज, आज नहीं, आज और कल सैटरडे संडे तमिलनाडु के तमाम जाने माने मंदिरों को विजिट करेंगे, दर्शन के लिए जाएँगे। और कॉमर्स मिनिस्ट्री ने तमाम स्टेक होल्डर्स, जिसमें सरकारी ऑफिशियल्स भी हैं, ट्रेड सेक्टर के एक्सपोर्ट्स भी, एक्सपर्ट्स भी हैं, सबकी बैठक बुलाई है। दरअसल फरवरी के एंड में डब्ल्यूटीओ की all important Abu Dhabi UAE में बैठक है। उससे पहले इंडिया की स्ट्रैटेजी, इंडिया के कोर इश्यूज जो डिस्कस करने, उस पर विचार विमर्श। <clears throat> ये है कहानी। एक काम करा जाए, गिफ्ट निफ्टी भी आप दिखाने का आज कुछ खास मतलब है नहीं, क्योंकि उसमें तो टिक्स आ नहीं रहे, तो आपको बढ़िया से यूएस मार्केट्स की चाल के साथ छोड़े जाता हूं, जिस पे आज खुलते ही हम लोग रिएक्ट करेंगे। इस नोट पर आज के शो Morning Call में इतना ही। ब्रेक, ब्रेक के उस पार सीधा सौदा। नमस्कार।